नमस्कार, डेच्टू चनल पर आपका स्वाकते बात करते हैं, राजस्तान के मौशम की बारे में, अगले 24 गंटों से लगा कर एक सब तके दुरान के सहरे के मौशम आज है 28 परोरी दोजार शोवीश, एक मार से मजबूत पच्चिम एक सोब शक्री होने से राजी के 27 जिलों पर मौशम में बदलावा आएगा, कई अलकीत कई मद्यम से लगा कर तेज बारिस और उला वस्टी होने की संभावना हैं, और तीन मार से एक बार फिर से राजस्तान के संपुन जिलों पर मौशम साप होने की परबल संभावना बनी हुई हैं, यह पर विकने संभा की बात क गंगानगर हैं, और जो पल्लू के आसपास के छत्रे हैं, सुर्द गड़ के आसपास के बागोपाद, एक मार से सुभी से इमोशन में बदलावाएगा, और रिम जम बारिस का दोड़ सल चकता हैं, और एक मार से दोपर होते होते लगबग विकनेर संभाव की जिल्ले हैं, जो गंगानगर हनमानगर अनुम कड़गियां पर हलकी से लगा कर खंड तेज बारिस का दोड़ सुरू हो जाएगा, लेकिन दो मार्च के दोरान भी कनेर संभाव की छेतर पर बारिस में और बड़ो तरी होगी, तीन मार्च से मोशन साप रहेगा, जोदपूर संभाव की बात करियां पर जेशन में जोदपूर बार मेर पाली जालो शिरोई की छत्रो की हैं पर भी लगबग 28-29 पर लगबग मोशन सुष्क रहेगा, और एक मार्च से मोशन में फिर से बदलावाएगा, एक मार्च से सुबे से नए बादल बनने सुरू हो जाएगे, एक मार्च क कई मद्यम से लगा कर तेज बारिस होने की संबाउन है, वहाएं भी तेज रहेगी, और उला उस्टी भी होने की संबाउन है, और तीन मार्च जोदपूर संबाग की भागों पर भी मौशन सुष्क होने की संबाउन है, कोटा उदेपूर संबाग की बात करें हैं, आपर भ कोई उद्चे के खास कर माशवडा डूंगरपूर पर ताफग्ट राशमत कि चैतरोपर उद्चे कि रहागो पालिक रहा डिर्यंज के भागो पर बारिक ताष्टोह दू तेज रहने की संबह नहीं वाक पितिज रह्की बर्दपूर जैपूर संभा की बात करें यहां पर भी लगबग 28 और 29 फरोरी का मौसरम सुष करेगा एक मार्ज के दूपर की बाद में बाद लोग की आवज़ा ही रहेगी हलाकि जैपूर संभा की जो उत्तरी जिल्ह हैं जो शुरू हैं शिक्र हैं जुन जुन के आसपास के बागोपर यहां पर यानि एक मार्ज की बारिश शुरू होने की संभावना है शुरू हैं जुन जुन की कई लगब पर एक मार्ज के दौरान कहीं हलकित कहीं मद्यम से लग करतेज बारिस होने की संभावना है और दो मर्ज के दोरान शिकर, शुरू, जुनजुनू, अलवर, भरपूर, दोसा, जैपूर, शिकर, अजबे, नागूर, टौक, बूंदी, बीलवाडा के इलाके हैं यहाँ पर देखा जाए, तो कई हलकीत, कई मज्दिम से लगा करतेज खंडबारिस और उलावश्टी होने की संभावना है तो जो भी किसान भाईयों ने अपनी फसल कटाई की हैं तो आज 28 तारीक हैं, 28-29 फरुर के दराद अपनी फसल को सुरक्षीत इस्तान पर ले जाए या उसको तिरपाज से पेकिंग करके रखें यान एक मार्च मौशर में लगबग बदलाव आने के संभाना है अलागे दो मार्च के दराद मौशर में बड़ा बदलाव देखनी को मिल सकता है जेहन तेरा जस्तान